हे वासब गाइस तो आज में रिव्यू करने वाला हूँ बर्गर किंग का कॉम्बो जिसमें आता है वेज क्रिस्पी बर्बर प्लेस वेज क्रिस्पी रैप फो जेस रूपीज नाइटीनाइड अब जेल्दी से इस पैक को अनबॉक्स कर लेते है यह रहा टीशू पर और यह है बिल अरे है सोस पैकेट्स और यह है हमारा क्रिस्पी वेज रैप हमने दो आडर कर रहे है दो कॉम्बो स्टर कर आई इसलिए दो है और यह है हमारा चोटा सा बर्गर और यह रहा हमारा दूसरा चोटा सा क्रिस्पी वेज बॉटगर और देख लेते हैं क्या क्या है इस्म्छ और तोठे स्वासपेट है है अब यहा आप देख सकते एक कॉम्ब में आते हैं एक वेजबर्गर और क्रिस्पी वेजड़ाब हमने दो कॉमबर ओर्डर करा है हमें इसका प्राइस पड़ा है बिल पर लिखा है 186 रूपीज पर यह हमें पड़ा है जिस्ट 156 रूपीज फॉर टू कॉमबर्स और स्विगी अफ्टर यूजिंग द टेस्ट कर लेंगे पहले इसके टॉपिंग्स को देखे लेंगे यह देख सकते हैं पहले इसमें टैंगी सोस और उनियन और एक क्रिस्पी वेजड़ पैटी और टेस्ट ओके उके उता अच्छा नहीं है मुझे यह बर्गर उतना पसंद नहीं आया है एक बल्टो बर्गर देन दिस और अब हम टेस्ट कर लेंगे इस क्रिस्पी वेजड़ रैप को दोना के फिलिंग्स में कुछ फरक नहीं है सिर्फ बंस और यह मलाबा पराटा यूज़ किया गया है यह आप देख सकते हैं मलाबा पराठा के अंदर सेम फिलिंग से पैटी और टैंगी सॉस और कुछ वेज़ी से इसमें और सबकुछ सेम है इसका पी टेस्ट वैसाई चे मुझे उतना अच्छा लाई नहीं लागा पर जूसरों को पसंद आ सकते हैं ब्कॉस एवर्योंस टेस्ट इस डिफरेंट सो मुझे यह उतना पसंद है अच्छा ही चे एक बार ट्राइब कर सकते हैं यह टांगी सोस मुझे उतना पसंद आया है अपर दे सकते हैं टांगी सोस उतना अच्छा नहीं है फार माई टेस्ट दूसरों को पसंद आ सकता है अपर दे सकते हैं मेरा मील कतम हो गया है यह क्वांटिटी बहुत जयाद है पर टेस्ट मुझे उतना अच्छा नहीं लगा चाहे दूसरों बंदे को अच्छा लग सकते हैं बट मुझे टांगी सोस उतना अच्छा नहीं लगा तो तैंक्यों गैस थांक्यों फार वाच्छिंग